आपने नायक फिल्म देखी है, जहां पर अनिल कपूर एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बन जाते हैं और उसके बाद धड़ाधड़ सभी कर्मियों की छुट्टी कर देते हैं। बिल्कुल ऐसी ही एक सच्ची घटना बिहार में भी हुई है, जहां पर तेरह वर्ष की एक छोटी सी लड़की काजल तीन दिन के लिए मुखिया बन जाती है और उसके बाद अपने ही स्कूल में प्रभारी प्रधानाध्यापिका की छक्के छुड़ा देती है। इस वीडियो में ये पूरी घटना आपको विस्तार से बताएंगे। इससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। ये खबर बिहार के रोहतास से सामने आई है, जहां पर तेरह साल की एक छोटी सी बच्ची तीन दिन के लिए मुखिया बनती है और उसके बाद पदभार ग्रहण करने के तुरंत बाद से ही एक्शन लेना शुरू कर देती है। काजल सोमवार को पदभार संभालती है और उसके बाद जैसे ही सुबह के दस बजते हैं वैसे ही ग्राम सभा आयोजित की गई और इस सभा में चौदह वार्ड के सभी सदस्य उपस्थित रहे, जहां पर सभी वार्ड सदस्य मुखिया को अपने अपने वार्ड की योजनाएं बताते हैं और गांव में क्या कुछ काम करवाने हैं इसको लेकर भी मुखिया काजल को एक प्रस्ताव भेजा जाता है। इसके बाद सुबह के सभा को समाप्त किया जाता है और ग्यारह बजे काजल पंचायत की सभी स्कूल का निरीक्षण करने के लिए निकल पड़ती है। निरीक्षण के दौरान काजल रूपहता मध्य विद्यालय पहुंची, जहां पर विद्यालय के प्रभारी प्रधानाध्यापिका मीरा कुमारी स्कूल से गायब थी। जैसे ही मीरा को निरीक्षण के बारे में पता चला, वैसे ही प्रधानाध्यापिका दौड़े दौड़े स्कूल पहुंची और देखती है कि उसी के द्वारा पढ़ाई गई छात्रा मुखिया बनकर स्कूल आई है और अपने ही Principal पर कार्रवाई कर रही है। काजल जैसे ही मीरा से मिलती है, वो तुरंत Principal साहिबा की क्लास लगाने लगती है और इस दौरान देर से स्कूल आने पर खूब फटकार भी लगाती है। स्कूल आने का समय दस बजे है, लेकिन इसके बावजूद प्रधानाध्यापिका मीरा बारह बजे स्कूल पहुंचती है और जैसे ही काजल को स्कूल में देखी तो पहले तो वो समझ नहीं पाई कि काजल मुखिया कैसे बन गई और इसके बाद उसे पता चला कि वो तीन दिन के लिए मुखिया बनी है। तो मीरा को सब कुछ समझ आया और मीरा चुपचाप काजल की बातें सुनने लगी। काजल Principal को फटकार लगाने के बाद पूरे स्कूल की चक्कर लगाती है, जहां पर क्लासरूम से लेकर बाथरूम हर जगह काजल निरीक्षण करती है और उसके बाद स्कूल के रजिस्टर की जांच करके सारी कमियां स्कूल के Principal को गिना रही होती है। काजल जैसे ही स्कूल पहुंची तो उसे पता चला कि स्कूल में आठ शिक्षक उपस्थित होने चाहिए, लेकिन इसके बावजूद तीन ही शिक्षक स्कूल आए हुए थे। इस बारे में जब Principal से पूछा गया तो Principal ने कहा कि दो शिक्षक इंटरमीडिएट परीक्षा ड्यूटी में गए हैं और बाकी के एक छुट्टी पर है। बाकी के शिक्षकों ने प्रधानाध्यापिका को कुछ भी नहीं बताया। इसके अलावा काजल मध्याह्न भोजन की भी जांच करती है और उसने मध्याह्न भोजन में भी काफ़ी कुछ गड़बड़ी बताई और इसके बाद काजल स्कूल के शौचालय से लेकर पानी की अच्छी व्यवस्था करने को लेकर निर्देश देती है और प्रधानाध्यापिका को ये भी कहती है कि आगे से स्कूल सुचारू ढंग से संचालित होना चाहिए।
आपको बता दें कि काजल मुखिया बनकर ये सब काम इसलिए कर पाई क्योंकि बीते दिन गणतंत्रता दिवस के अवसर पर पंचायत के मुखिया ने एक प्रतियोगिता का आयोजन किया था, जहां पर इस प्रतियोगिता में जो भी अव्वल आता उसे तीन दिन के लिए पंचायत का मुखिया बना दिया जाना था। जिसके बाद गांव के सभी बच्चे प्रतियोगिता में भाग लेते हैं और काजल उन सब में अव्वल रही। इसी वजह से पंचायत के मुखिया दयानंद सिंह ने काजल को सोमवार से तीन दिनों के लिए पंचायत प्रधान यानी कि मुखिया बना दिया, जिसके बाद बुधवार तक काजल पंचायत की मुखिया बनी रही और पंचायत से जुड़े काफ़ी सारे निर्णय भी लिए हैं। बाकी काजल जब तीन दिनों तक मुखिया बनी रही तो इस दौरान वार्ड सदस्य की मीटिंग भी बुलाई गई और उसके बाद पंचायत में मौजूद कई सारे स्कूलों का काजल ने निरीक्षण भी किया। इसके साथ साथ कई सारे जरूरी निर्णय भी लिए गए। बाकी ये वाकया बिल्कुल फिल्मों की तरह है, जहां पर नायक फिल्म में अनिल कपूर एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बने थे, इसी तर्ज पर काजल को भी तीन दिनों तक मुखिया बनाया गया। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।